नोएडा में ऑपरेशन जहर।
लेकिन ये करोड़ों आ रहे थे।
है उसके।
यूट्यूब से कितनी कमाई होती है सर?
Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वायरल चल रहा है Elvish यादव। अब Elvish यादव के हवाले से कुछ ऐसे चौंकाने वाले रिपोर्ट्स निकल के आ रहे हैं, कुछ ऐसी बातें निकल के आ रही हैं जो सबको सदमे में डाल रही हैं। इनफैक्ट जो उनको सपोर्ट करते थे वो भी अभी सदमे में है, क्योंकि कई लोगों को लग रहा था जो उनका लाइफस्टाइल है वो रियल है, लेकिन जिस तरीके से Elvish यादव के माँ बाप का बयान आ रहा है उसे पता चलता है कि वो कई चीज़ें जो हैं वो सिर्फ वीडियो बनाने के लिए करते थे। आगे रिपोर्ट में शेयर करूंगा कि किस तरीके से गोदी मीडिया के अंदर इसको लेकर के पूरी चर्चा चल रही है। और गोदी मीडिया की रिपोर्टिंग तो आप जानते ही हैं, जिस तरीके से वो Elvish यादव के पेरेंट्स से बात कर रहे हैं उसका कोई भी सपोर्ट नहीं कर सकता है। बहुत ही घटिया लेवल पर और बहुत ही बदतमीजी से बात की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद जो एल्विश के माँ बाप कह रहे हैं वो अपने आप में चौंकाने वाले हैं। कुछ समर्थकों ने तो ट्वीट भी डिलीट करने शुरू कर दिए हैं Elvish यादव के जो उन्होंने किए थे। और मैं रिपोर्ट में शेयर करूंगा कि जो उनके लाइफस्टाइल है, जो उनके व्लॉग्स हैं, उसके अंदर थंबनेल्स हो, जो बातें हो वो करते थे, उसका किस तरीके से पर्दाफाश हो रहा है। साथ ही साथ शेयर करेंगे आपके साथ कि अपडेट निकल के आ रही है कि जोमेटो ने एक नई सर्विस लाने का फैसला किया है, उसको लेकर के उन्होंने पोस्ट भी किया है, लेकिन सोशल मीडिया पर काफ़ी बवाल मच गया है और अनभक्तों के खेमे में खलबली। शेयर करेंगे सारी रिपोर्ट इस वीडियो में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश कि चैनल को सब्सक्राइब और रीच के लिए लाइक शेयर कमेंट करना ना भूला करें। एल्विश के माता पिता से जिस तरीके से बात की जा रही है मीडिया के अंदर, अपने आप में शर्मनाक है,
आप कह रहे हैं मुझे कुछ नहीं पता, वो बेकसूर है, उसे ऐसे ही अंदर कर दिया गया है।
आ रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं मैडम?
पूछते हैं कहाँ से आया है पैसा, सिर्फ यूट्यूब से ही चल रही थी आपका घर।
नहीं।
लेकिन जिस तरीके से माता पिता रोने भी लग जाते हैं, सोशल मीडिया पर जो लोग हैं वो एल्विश की वीडियो का इस्तेमाल करते हैं। मतलब इससे पहले आर्यन खान मामले पर उन्होंने जिस तरीके से आर्यन खान का मुद्दा अपने यूट्यूब चैनल से उठाया था, रिया चक्रवर्ती का मुद्दा उठाया था, और जो इंटरव्यूज वायरल हुए थे जहां रो रहे थे लोग, तो इस पर वो ट्रोलिंग कर रहे थे।
इनको ऐसा लगता है कि टीवी पे रो के दिखा देंगे, उदास होके दिखा देंगे, पब्लिक इमोशनल हो जाएगी, पब्लिक तो किया है हमारा।
आपको बता दें कि Elvish यादव जो है 2023 में टॉप फाइव में आ गए थे गूगल सर्च में, तो कोई छोटी मोटी शख्सियत नहीं, काफ़ी नाम कमाया, काफ़ी फेम कमाया और उसी तरीके से उन्होंने प्रचार भी किया अपने काम को लेकर के। कई लोग उनके फैंस हैं, कई वीडियोस बनाते। अब सोशल मीडिया पर जो है वो इस वक्त जो हैशटैग ट्रेंड कर रहे हैं वो है release Elvish Yadav, justice for Elvish Yadav, यानी इस तरीके के हैशटैग ट्रेंड कर रहे हैं। और बता दूं कि जो अपडेट आई थी कि नोएडा पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया, चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया। अभी रिपोर्ट निकल के आ रही है कि गुरुग्राम पुलिस भी, जी हाँ, नोएडा पुलिस के बाद गुरुग्राम पुलिस भी बिग बॉस ओटीटी के विनर Elvish यादव से पूछताछ कर सकती है, क्योंकि जो मामला आपको याद होगा एक हफ्ते पहले का मैक्सटन के साथ हुआ था और उनके ऊपर केस दर्ज हुआ था, उसी से रिलेटेड Elvish यादव से गुरुग्राम पुलिस पूछताछ करना चाहिए। और साथ ही साथ आपको बता दें, अपडेट ये भी निकल के आ रही है कि जो आपको याद होगा किस तरीके से जब Elvish Yadav Bigg Boss OTT जीते थे तो उनके साथ हरियाणा के सीएम ने फोटो खिंचवाया, वीडियो में आए थे काफ़ी कुछ। अब जब उनसे पत्रकार पूछ रहे हैं कि Elvish यादव के साथ ऐसा कुछ हो गया, इस पर उनका क्या कहना है, सुनिए।
देखिए, पहली बात तो यह है कि Elvish का मेरा कोई बहुत पुराना परिचय नहीं है।
लेकिन आपको बता दें, जिस तरीके से मीडिया में चर्चा हो रही है, बातचीत हो रही है, इस मुद्दे को लेकर के माता पिता ने कई बड़े दावे किए हैं। मैं आपके साथ कुछ वीडियो शेयर करना चाहूंगा, आपकी स्क्रीन पर देखिए। ये वीडियोस Elvish यादव की हैं, जिसके अंदर कई उनके समर्थकों ने, कई उनके फैंस ने उनको लेकर के कई वीडियोस बनाए, जिसके अंदर Elvish यादव बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, Elvish यादव मर्सिडीज में घूम रहे हैं, Elvish यादव पोर्शे और क्या क्या गाड़ियां हैं, इन सारी गाड़ियों में घूम रहे हैं, वीडियो शूट कर रहे हैं, अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, रिवील कर रहे हैं। ये सारी क्लिप जो है, इससे समझ में आता है कि Elvish यादव जो है बहुत मोटा पैसा छाप रहे हैं, बहुत पैसा कमा रहे हैं। कई लोगों को लगता होगा करोड़ों रुपये है। मैं आपके साथ कुछ यूट्यूब के थंबनेल भी शेयर करना चाहूँगा, जिससे आप अगर फ्रंट में देखेंगे तो आपको लगेगा बिल्कुल बहुत से लोग अंदर नहीं भी देखते होंगे, ऊपर से ही देख के चले जाते होंगे। तो कुछ थंबनेल्स देखिए, ये देखिए उनके करीबी हैं Elvish यादव के कटारिया, उनका थंबनेल है, वो कह रहे हैं भाई का पचास करोड़ का घर रेडी। जी हाँ, और थंबनेल देखते जाइए, फाइनली लैम्बो और मर्सिडीज की ड्रैग रेस, लगातार जो सुपर कार्स हैं, लगातार बड़े बड़े घर हैं, इनके थंबनेल फोटो। ये देखिए, एक और थंबनेल देखिए, इसके अंदर लिखा है चार करोड़ की गाड़ी खराब कर दी मम्मी ने, प्रैंक, तो इसके अंदर मर्सिडीज है। यहाँ देखिए किस तरीके से सुपर कार्स वर्थ हंड्रेड करोड़, महंगी महंगी गाड़ियाँ, बड़े बड़े घर, फार्म हाउसेस, यानी इस तरीके का जो, और कई वीडियोस हैं भाई, उनके कई वीडियोस हैं जिसके अंदर गाड़ियों की लाइनें लगी हैं। यानी जिस तरीके से उनका लाइफस्टाइल दिखाया जाता है, ऐसा लगता नहीं है कि वो
लग्जरी गाड़ी मैडम, लोन पे गाड़ी है, लोन पे मेरा घर बन रहा है।
लोन पे गाड़ी है लग्जरी की।
वो अपनी वीडियो के लिए लेता है, हायर करता है यार दोस्तों की, ठीक है।
गाड़ी एक तो फॉर्चूनर है, वो किस्तों पे है,
पूछ रही हूँ। ठीक है।
यहाँ तक कि पचास करोड़ के घर के दावे पर भी ये कहना है।
हम्म।
उसका मकान पचास करोड़ का है और मेरा मकान लोन पे चल रहा है।
हम्म।
तो कुल मिलाकर के जो मामला है वो ये समझ में आ रहा है कि ये सारा लाइफस्टाइल जो Elvish यादव गुजार रहे हैं वो इंस्टॉलमेंट पे, उनकी गाड़ी इंस्टॉलमेंट में है, घर लोन पर चल रहा है, यानी ये सारी बातें सामने निकल के आ रही है। सोशल मीडिया के यूजर्स जो है, जाने माने यूट्यूबर है द देशभक्त, उनका कहना है कि इस तरीके के जो लाइफस्टाइल वो जी रहे हैं, this so called Ram भक्त एक बड़े झूठे निकले। इस तरीके के लाइफस्टाइल को बड़ा चढ़ा करके दिखाना, जबकि पता लग रहा है कि उनका फ्लैट रेंट पर है, कार की ईएमआई दी जा रही है, बिल्डर से उन्होंने अपने घर को लेकर के डील करा है कोई एक्सचेंज पर। तो यहाँ पर क्या सांपों के जहर को बेचना मजबूरी बन गया था Elvish यादव के लिए कि भाई सब कुछ जो है जिस तरीके से लोन पर है, ईएमआई पर है, तो क्या जल्द से जल्द पैसा कमाना चाहते थे, इस वजह से इस कारोबार में घुस गए? अब ये सवाल खड़े हो रहे हैं। यहाँ तक कि वो समर्थक जो Elvish यादव को आंख बंद करके भरोसा करते थे, कुछ भी छाप देते थे, उन्होंने अपने ट्वीट डिलीट करने शुरू कर दिए। आपकी स्क्रीन पर एक यूजर है, इनका कहना है कि Elvish यादव नेटवर्थ जो है उनकी वो सौ करोड़ है, यहाँ बता रहे थे कि किस तरीके से वो हर सैटरडे फ्री का भंडारा बांटते हैं, स्कूल में बच्चों को पढ़ाते हैं, पोर्शे ओन करते हैं, मर्सिडीज ओन करते हैं, छः स्टोरेज हाउस है उनका, यानी ये सारी चीज़ें वो कर रहे थे और अभी पता चल रहा है कि वो लगातार डिलीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर के Elvish यादव की जो लाइफस्टाइल है, इस पर बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि अगर वो जितना दिखा रहे हैं उतना है तो इतना आया कहाँ से, और अगर इतना नहीं है तो ये कैसे सब कुछ मुमकिन है। माता पिता का कहना है ईएमआई पर और लोन पर चल रहा है। यूज़र का कहना है कि क्या यही वजह तो नहीं थी कि उन्होंने सांपों के जहर का कारोबार करना शुरू कर दिया हो। ये सारी बातें सोशल मीडिया पर चल रही हैं। दूसरी अपडेट जोमैटो के हवाले से है। अब जोमैटो एक नया फीचर लेके आया है, प्योर वेज फ्लीट। अब इस सर्विस के मुताबिक जो प्योर वेजिटेरियंस हैं उनके लिए एक सर्विस लॉन्च करी है। ये आपकी स्क्रीन पर फोटो देखिए, यानी ग्रीन कलर में, अब कोई भी ग्रीन कलर में आपको दिखेगा तो मतलब वेज खाना जा रहा है। डिलीवरी करने वाला भी, जिस रेस्टोरेंट से लिया जा रहा है वो भी, यानी प्योर वेज, नॉन वेज की हवा तक नहीं लगने देना चाहता जोमैटो, और ये सर्विस प्रोवाइड करना चाहता है उन लोगों को जो प्योर वेज खाना चाहते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है, सारे खाने वालों की इज्जत है, जो वेज खाना चाहता है वेज खाए, जो नॉन वेज खाना चाहता है नॉन वेज खाए। लेकिन जो ये फ़र्क पैदा कर दिया है, पहले ये सर्विस होती होगी, लोग तो फिर भी मंगाते होंगे, लेकिन ये जो फ़र्क पैदा कर दिया है इसको लेकर के तो अनभक्तों के खेमे में अलग ही चल रहा है। यानी जो लोग इस सर्विस की, इस ऑप्शन की आलोचना कर रहे हैं, उनको लेकर के वो अनभक्त ट्रोल कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हाँ, प्योर वेज खाने वालों से दिक्कत है क्योंकि वो हिंदू और जैन खाते हैं, लेकिन नॉन वेज हलाल सर्टिफाइड फूड खा लिया जाएगा क्योंकि वो चॉइस होती है। यानी इस तरीके की बातें चल रही हैं कि ये जो लोग आलोचना कर रहे हैं जोमैटो की सर्विस का, वो हिंदू विरोधी हैं, जैन विरोधी हैं, ये सारी बातें चल रही हैं। लेकिन जो लोग तर्क दे रहे हैं वो ये है कि इससे समाज के अंदर एक फ़र्क समझ में साफ आने लग जाएगा। मतलब एक यूज़र है, उनका कहना है, वो भी तंज कसते हुए कि ये क्या जीनियस आइडिया है, अब लिंचिंग मॉब को पता चल जाएगा कि किस पर क्या करना है, यानी किसको अटैक करना है, किस पर हमला करना है। यहाँ तक कि ये भी बात हो रही है कि जब खाना आएगा सोसाइटी में तो पता लग जाएगा कि किस घर में जा रहा है और कौन नॉन वेज खाता है और कौन वेज खाता है। और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि लगातार ऐसी रिपोर्टें आ चुकी हैं, जहां कुछ आपकी स्क्रीन पर है कि जेएनयू के अंदर जो है वो एबीवीपी के ऊपर आरोप था कि उन्होंने नॉन वेज पकाने को लेकर के दंगा फसाद कर दिया। जी हाँ, कुछ लोगों के जख्मी होने की खबर आई थी और ये हुआ था राम नवमी के दिन, जहां जेएनयू के अंदर नॉनवेज पक रहा था, जिसको लेकर के बवाल मचा था। रिपोर्ट आई थी अहमदाबाद से भी, जहां दो नागालैंड के लोगों पर हमला हो गया था क्योंकि वो नॉनवेज फूड बेच रहे थे। तो इस तरीके की अपडेट्स अमूमन आती रहती हैं और मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में क्या ही कहा जाए, लगातार कुछ संगठन जो है वो उनको मांस बेचने पर तो लगता ही रहता है, उनके ऊपर किस तरीके से हमले होते हैं आप सभी को मालूम होगा। लेकिन ये जो फ़र्क अभी से जो जोमैटो ये सर्विस लेके आया है, जो बात चल रही है कि इस सर्विस से जो है वो लोगों की नज़रों में पता चल जाएगा किसमें वेज है किसमें नॉन वेज है। और अगर आप किसी सोसाइटी में रहते हो, किसी के आस पड़ोस में रहते हो, वो वेज खाना पसंद करते हैं, या किसी बिल्डिंग में रहते हो, अगर आप वेज खाना पसंद करते हो लेकिन आप कोई है जो नॉन वेज खाता है और उसने मंगाया, तो इससे कई लोगों के जहन में पता नहीं क्या ख्याल आना शुरू हो जाए, क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाए, ये इसको लेकर के लोग काफ़ी परेशान हैं। लेकिन बहरहाल आपको क्या लगता है कि ये सर्विस इतनी ज़रूरी थी नहीं थी, क्या इसकी आवश्यकता थी कि नहीं थी, कि सर्विस नहीं होती तो प्रॉब्लम हो जाता? आपका क्या कहना है ज़रूर कमेंट में बताइए। आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।